नमस्कार दोस्तों, Elec Engineer में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कहीं भी आपके सर्किट में या ब्रेडबोर्ड में कहीं भी short circuit हुआ हो तो आपको कैसे पता लगता है, multimeter से आप कैसे देख सकते हैं कि कोई दो पॉइंट आपस में शॉर्ट है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि multimeter में आप कैसे ये समझ सकते हैं कि कहीं शॉर्ट है। तो multimeter में एक देखिए ये मोड होता है जिसे बोलते हैं कंटिन्यूटी मोड। तो ये मोड जो है अगर कोई भी दो पॉइंट शॉर्ट है आपस में तो ये आवाज करता है टू करके, ये मैं आपको दिखाऊंगा कैसी आवाज आती है। दूसरा, अगर किसी आपके इसमें multimeter में अगर ये सेटिंग नहीं है तो आप रेजिस्टेंस वाला भी जो है आप इसमें सबसे नीचे वाले रेजिस्टेंस वैल्यू पे रख के भी आप रेजिस्टेंस चेक कर सकते हैं। अगर आपका रेजिस्टेंस ज़ीरो या बहुत कम वैल्यू है उसके आसपास की तो आपका short circuit है। पहले मैं आपको कंटिन्यूटी टेस्टर से दिखाता हूं कि आप किस तरीके से देख सकते हैं कि शॉर्ट हो। जैसे मान लीजिए हाँ, ये आपका एक सर्किट है इस तरह से है, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी आ रही है और इसमें यहाँ पर रजिस्टर से होके ये एक एलईडी और फिर ये दूसरी एलईडी। तो सबसे पहले ऐसा हम देखना चाहें कि भाई ये वाला जो पॉइंट है, मैं इस पे एक केबल रख रहा हूँ, ये वाला पॉइंट और ये रजिस्टर का इधर वाला पॉइंट, क्या ये आपस में शॉर्ट है? तो मैं इसको टच करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये आपस में शॉर्ट है और ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये ज़ीरो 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 जो वैल्यू है ये बता रहा है कि दोनों के बीच में रेजिस्टेंस ज़ीरो है, मीन्स ये डायरेक्टली शॉर्ट है। इसी तरह से अगर मैं कोई और वैल्यू देखूं, जैसे मैं इसको अगर मैं यहां कनेक्ट करूं तो देखिए वैल्यू नहीं आ रही है। ठीक ठीक है, देखिए ये मैं यहाँ कनेक्ट कर रहा हूँ, कोई वैल्यू नहीं है, इसका मतलब ये आपस में शॉर्ट नहीं है। ऐसे आप किसी भी सर्किट में, जैसे मान लीजिए ये आपके सामने एक ये सर्किट है, अगर इसमें मुझे चेक करना है, जैसे मान लीजिए कि ये वाला जो पॉइंट है, अब क्या ये इस पॉइंट के साथ शॉर्ट है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ भी वैल्यू ज़ीरो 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 और ये आपस में शॉर्ट है। अब मैं इधर वाले पे लगाता हूँ और इस तरफ वाले को टेस्ट करता हूँ तो ये देखिए ये शॉर्ट डायरेक्टली नहीं है, ये रेजिस्टेंस की वैल्यू आ रही है, मतलब इनके बीच में रेजिस्टेंस है, डायरेक्टली शॉर्ट नहीं है। इसी तरह से अगर मैं इस पॉइंट को मैं इस पॉइंट से चेक करता हूं, जो कि मुझे पता है कि शॉर्ट है, तो आपको इस तरह की आवाज और ये ज़ीरो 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 शॉर्ट मिल जाएगा। क्या ये वाला पॉइंट इससे शॉर्ट है? नहीं। क्या ये वाला पॉइंट इससे शॉर्ट है? यस। तो जो भी आपस में शॉर्ट है, मतलब देखिए ये जैसे मैं इन दोनों को आपस में टच करूंगा तो शॉर्ट होता है, तो ये आवाज आती है। बिल्कुल इसी तरह से अगर कोई भी सर्किट में कोई दो पॉइंट आपस में शॉर्ट है तो आप उनको इस तरीके से टच करेंगे तो ये multimeter आवाज देता है। अगर ये पॉइंट अगर आपके multimeter में नहीं है तो आप उसको सबसे छोटे रेजिस्टेंस वैल्यू पे रख के भी आप सेम चीज करेंगे तो आपको लोएस्ट अमाउंट ऑफ रेजिस्टेंस दिखाएगा। देखिए तो अभी ये दिखा रहा है कि जीरो ही हो गया। देखिए रेजिस्टेंस एक पॉइंट दो ओम का ये रेजिस्टेंस दिखा रहा है, तो यानी ये ऑलमोस्ट जीरो के बराबर का रेजिस्टेंस हो गया है। जैसे इसी तरह जैसे मैंने पिछली बार यहाँ दिखाया था तो यहाँ भी मैं एक बार चेक करता हूँ, तो यहाँ भी आप देखेंगे कि एक ओम का रेजिस्टेंस दिखा रहा है। तो यानी ऑलमोस्ट ज़ीरो रेजिस्टेंस है। अगर आपके पास ये मोड नहीं है तो आप रेजिस्टेंस मोड से भी आप चेक कर सकते हैं कि आपके सर्किट बोर्ड में कहीं short circuit है तो। सो, बहुत सिंपल सा है। I hope समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया कोई क्वेश्चन हो तो आप मेरे से पूछिए। That's it, bye bye, take care.